हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel banking Sitara में। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि हम आज बात करने वाले हैं यूपी रिजल्ट को लेकर के, बहुत सारे बच्चे परेशान थे और उसका सॉल्यूशन निकल गया है। जी हाँ दोस्तों, क्या सॉल्यूशन है, क्या निवारण है, ये सब कुछ हम आपको बताएंगे। लेकिन दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि दोस्तों आप लोगों का लाइक और शेयर ही हमारे मेहनत का फल होता है। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि यूपी रिजल्ट को लेकर के क्लास दसवीं का रिजल्ट आया था, बहुत सारे बच्चे परेशान थे। और आपको ये भी बता दूं कि हाँ मतलब अब यह नियम आया है कि हाँ स्कूल नौवीं से लेकर के बारहवीं तक स्कूल चालू हो जाएगा। कब चालू होगा, कैसे चालू होगा, सब कुछ आपको बताएंगे। लेकिन दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हाँ मतलब वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि यह निवारण निकल के आया है कि जिन बच्चों का यानी कि जिन बच्चों का मार्कशीट कम है, यानी कि पूर्णांक जो है वो कम है, और वो दोबारा से आवेदन कर सकते हैं, दोबारा से वो का नाम है उनका पेपर होगा और दोबारा वो फिर अपना नंबर ला सकते हैं। इसके लिए 16 अगस्त यानी कि 16 अगस्त से अप्लाई किया जाएगा और ये अप्लाई जो है जिला कार्यालय में होगा। जी हाँ दोस्तों, जिला कार्यालय में जा कर के यह अप्लाई किया जा सकता है। और इसको लेकर के हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ ने जी ने यह कहा है कि हाँ मतलब दोबारा से आवेदन करके और बच्चे अपना जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं, अपना मार्कशीट सुधरवा सकते हैं, यानी कि फिर से उनका दोबारा से जांच हो सकता है, सब कुछ आप करवा सकते हैं दोस्तों सोलह अगस्त के बाद। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि हाँ मतलब स्कूल भी अब चालू होगा क्लास नौवीं से बारहवीं तक का। तो दोस्तों आपको बता दूं कि हाँ मतलब क्लास नौवीं से बारहवीं तक का स्कूल चालू हो जाएंगे और हर जगह जो स्कूल चालू होंगे उनमें पूरी पढ़ाई होगी। और आपको ये भी बता दूं कि धारा 144 लागू करके स्कूल चालू किया जाएगा और यह धारा है जो पूरा जब तक कोरोना हट नहीं जाता है तब तक के लिए चालू होगा। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर।